नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में मैट्रिक व इंटर की परीक्षा 6 फरवरी से जैक बोर्ड ने किया जारी। झारखंड में मैट्रिक, दसवीं व इंटरमीडिएट बारहवीं की परीक्षा की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है। 6 फरवरी से 26 फरवरी 2024 तक परीक्षाएँ आयोजित की जाएगी। झारखंड अधिविद्य परिषद जैक बोर्ड ने शुक्रवार को इसकी घोषणा की है। झारखंड में मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षा की तारीखों का इंतजार कर रहे छात्रों के लिए बड़ी खबर है। जैक बोर्ड ने तारीखों की घोषणा कर दी है। 6 फरवरी से मैट्रिक व इंटर की परीक्षाएँ शुरू होगी। बता दें 26 फरवरी तक मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षाएँ आयोजित की जाएगी। मैट्रिक और इंटर के लिए प्रैक्टिकल की परीक्षा 29 फरवरी से 12 मार्च 2024 तक ली जाएगी। वहीं एडमिट कार्ड 25 जनवरी 2024 से जैक बोर्ड की वेबसाइट से डाउनलोड किया जा सकेगा। बता दें, झारखंड में मैट्रिक व इंटर की परीक्षा 6 फरवरी 2024 से शुरू हो रही है। पहली पाली में मैट्रिक की परीक्षा आयोजित की जाएगी। सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट से दोपहर एक बजकर पाँच मिनट तक परीक्षा होगी। वहीं दूसरी पाली में इंटरमीडिएट की परीक्षा होगी। Ranchi के मांडर में चार मंदिरों की प्रतिमा खंडित, भारी पुलिस बल तैनात। Ranchi जिले के मांडर थाना क्षेत्र के मुड़मा गांव स्थित चार मंदिरों में लगी मूर्तियों को गुरुवार की रात खंडित कर दिया गया है। मंदिर निर्माण के लिए लगाए गए झंडों को भी उखाड़ कर फेंक दिया गया। असामाजिक तत्वों ने हनुमान मंदिर, एक शिव मंदिर व एक ग्राम देवी मंडप की मूर्तियों को खंडित करने के साथ ही देवी मंडप में लगी चुनरी को भी निकाल कर फेंक दिया है। घटना की जानकारी मिलते ही आक्रोशित ग्रामीणों ने शुक्रवार को एनएच पचहत्तर को मुड़मा सहित अन्य जगहों पर नौ घंटे तक सड़क जाम रखा। गांव वालों ने बताया है कि जब ग्रामीण सुबह सुबह टहलने निकले और छठ गीत गाने महिलाएं मंदिर पहुंची तो देखा कि मंदिर में मूर्तियां खंडित कर दी गई है। इसके बाद अन्य मंदिर में भी मूर्तियां को खंडित करने की सूचना आग की तरह पूरे क्षेत्र में फैल गई। विधानसभा स्थापना दिवस को लेकर उच्च स्तरीय बैठक। झारखंड विधानसभा के स्थापना दिवस के मौके पर 22 और 23 नवंबर को विधानसभा में कार्यक्रम आयोजित की जाएगी। इसको लेकर विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने विभागीय पदाधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की है। बैठक में स्पीकर ने कहा है कि 22 नवंबर को नक्सली मुठभेड़ में शहीद जवान के परिजनों और खेल से जुड़े लोगों को सम्मानित किया जाना है। उन्होंने पदाधिकारियों को निर्देश दिया कि कार्यक्रम के लिए नोडल पदाधिकारी के माध्यम से शहीदों के परिजनों और खिलाड़ियों के कार्यक्रम स्थल तक पहुंचाए। स्थापना दिवस पर चंद्रयान मिशन तीन से जुड़े झारखंड के वैज्ञानिक और झारखंड के टॉपर छात्र छात्राओं को भी पुरस्कृत किया जाना है। स्पीकर ने Ranchi प्रशासन के पदाधिकारी को इन सभी की यातायात, सुरक्षा और ठहरने का इंतजाम करने का निर्देश दिया है। बैठक में मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, डीजीपी अजय कुमार सिंह समेत कई अधिकारी मौजूद रहे।
झारखंड में सरकारी कर्मचारियों को 17 नवंबर को ही मिला वेतन। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने लोक आस्था के महापर्व छठ को देखते हुए सरकारी कर्मचारियों को 17 नवंबर को ही इस माह का वेतन देने का निर्देश जारी किया है। अधिकारी तुरंत इस आदेश का पालन करने में जुट गए और बताया जा रहा है कि लगभग 70 प्रतिशत कर्मियों को वेतन दे दिया गया। शेष कर्मचारियों को शनिवार को वेतन दे दिया जाएगा। रांची कोषागार और जिले के अन्य कोषागार खुले रहेंगे ताकि सभी का भुगतान हो जाए। बता दें कि झारखंड सरकार, राज्यपाल सचिवालय, झारखंड उच्च न्यायालय और विधानसभा सचिवालय के सभी पदाधिकारियों और कर्मियों को नवंबर माह के वेतन का भुगतान 17 नवंबर को ही सुनिश्चित करने का आदेश जारी किया गया था। पश्चिमी सिंहभूम में आईडी की चपेट में आने से एक जवान शहीद, दो गंभीर। झारखंड के नक्सल प्रभावित इलाकों में आईडी की चपेट में आकर भारतीय जवान के बलिदान और घायल होने की सूचना है। शुक्रवार को गोइलकेरा में नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान में शामिल सीआरपीएफ के तीन जवान आईडी की चपेट में आकर घायल हो गए। हादसे में घायल एक जवान बलिदान हो गए, जबकि अन्य दोनों जवानों को एयरलिफ्ट कर रांची बेहतर इलाज के लिए भेज दिया गया है। मिली जानकारी के मुताबिक जवान जंगल की ओर नक्सलियों के खिलाफ अभियान पर निकले थे। इसी दौरान आईडी ब्लास्ट हो गया, जिसकी चपेट में आने से एक अधिकारी और दो जवान घायल हो गए। घटना के तुरंत बाद सभी घायल जवानों को जंगल से निकाला गया। उत्कृष्ट विधायक से नवाजे जाएँगे रामचंद्र सिंह। इस साल का उत्कृष्ट विधायक का पुरस्कार मनिका के कांग्रेस विधायक रामचंद्र सिंह को मिलेगा। झारखंड विधानसभा स्थापना दिवस के मौके पर इन्हें सम्मानित किया जाएगा। स्पीकर रविंद्रनाथ महतो की अध्यक्षता में शुक्रवार 17 नवंबर शाम हुई बैठक में इस पर मुहर लगी है। इस बैठक में संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम, नेता प्रतिपक्ष अमर बावरी, विधायक स्टीफन मरांडी, एनसीपी विधायक कमलेश सिंह आदि मौजूद थे। बता दें, पुरस्कार चयन समिति की हुई इस बैठक में उत्कृष्ट विधायक के अलावे विशिष्ट कार्य करने वाले अन्य विधानसभा कर्मियों को भी सम्मानित करने का निर्णय लिया गया, जिन्हें विधानसभा स्थापना दिवस पर सम्मानित किया जाएगा। मांडर घटना पर बीजेपी ने कहा, अब इस राज्य में भगवान भी सुरक्षित नहीं। राजधानी के मांडर स्थित मुड़मा में असामाजिक तत्वों के द्वारा देवी देवताओं की प्रतिमाओं को तोड़े जाने के बाद इस पर राजनीति शुरू हो गई है। इस घटना की भाजपा ने निंदा करते हुए तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महामंत्री और राज्यसभा सांसद आदित्य साहू ने कहा है कि जिस राज्य में देवी देवता सुरक्षित नहीं, उस राज्य की कानून व्यवस्था के बारे में अंदाज लगाया जा सकता है। प्रदेश भाजपा कार्यालय में राज्यसभा सांसद आदित्य साहू ने कहा है कि लगातार एक खास समुदाय को आहत करने का काम किया जा रहा है। आखिर कहा है प्रशासन चलाने वाले लोग जो इस पर लगाम नहीं लगा पा रहे।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने छठ घाटों का किया निरीक्षण। लोक आस्था का महापर्व छठ को लेकर उत्साह चरम पर है। इस महापर्व को मनाने की व्याप्त तैयारियां की जा रही है। घर से लेकर छठ घाटों तक में लोग तैयारी में जुटे हैं। इस सब के बीच राजधानी Ranchi में छठ घाटों पर हुई तैयारियों का जायजा लेने खुद राज्य के मुखिया निकले। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस दौरान कांके डैम और राजभवन समीप बने हटनिया तालाब का जायजा लिया। राज्य के आला अधिकारियों के साथ छठ घाटों का निरीक्षण करने पहुंचे मुख्यमंत्री ने इस दौरान साफ सफाई के साथ प्रकाश की व्यवस्था में किसी तरह की कमी नहीं हो, इसको लेकर निर्देश देते नजर आए। कांके डैम छठ घाट का निरीक्षण करने के बाद हटनिया तालाब पहुंचे मुख्यमंत्री नगर निगम द्वारा की गई तैयारी से संतुष्ट दिखे। झारखंड में फिर छिड़ी सीएनटी पर बहस। झारखंड एक ऐसा राज्य है जहां जब भी छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 यानी सीएनटी और संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास यानी एसपीटी में सुधार या बदलाव की बात होती है तो हंगामा खड़ा हो जाता है। सड़क से सदन तक आंदोलन होने लगता है। दोनों एक्ट को अंग्रेजों ने बनाया था। मकसद था आदिवासियों के जमीन की खरीद बिक्री को संरक्षित करना। समय के साथ इसमें कई बदलाव हुए। अब ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल यानी टीएसी ने 26 जनवरी 1950 में स्थापित जिला और थाना के आधार पर सीएनटी जमीन की खरीद बिक्री के प्रस्ताव पर सहमति दे दी है। लिहाजा सीएनटी के दायरे में आने वाले यह जानना चाह रहे हैं कि अगर इस व्यवस्था को अमली जामा पहनाया जाता है तो इन्हें नाफा या नुकसान क्या होगा। जेल में छह बंदी कर रहे महापर्व छठ। महापर्व छठ की शुरुआत शुक्रवार को नहाय खाए के साथ शुरू हो गई है। महापर्व छठ को लेकर एक तरफ जहां हर तरफ उल्लास का माहौल है, वहीं Ranchi जेल में भी पूरा माहौल छठमय हो गया है। हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में छह बंदी छठ पूजा कर रहे हैं। छठ महापर्व को लेकर Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा के बंदी भी भक्ति में सराबोर हैं। भाभी जी घर पर हैं के संस्कारी मास्टर जी वोटरों को करेंगे जागरूक। झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार से शुक्रवार को छोटे पर्दे के चर्चित टीवी सीरियल भाभी जी घर पर हैं के प्रसिद्ध कलाकार विजय सिंह ने उनके कार्यालय कक्ष में मुलाकात की। उन्हें जल्द ही मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार द्वारा झारखंड में निर्वाचन संबंधी जागरूकता के कार्यों के लिए स्टेट आइकॉन नियुक्त किया जाएगा। ये झारखंड हजारीबाग के लाल हैं। एक्टर विजय सिंह कहते हैं कि उन्हें खुशी है कि वे अपने गृह राज्य झारखंड के लोगों को मतदान के लिए जागरूक करेंगे और मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए काम आ सकेंगे।
झारखंड में मौसम बदलते ही सर्दी खांसी के मरीज बढ़े। दीपावली के बाद मौसम में तेजी से बदलाव हुआ है। सुबह और शाम में तापमान गिरने से ठंड का एहसास होने लगा है। वहीं दिन में धूप निकलने के कारण तापमान बढ़ रहा है और गर्मी लग रही है। ऐसे में अधिकतर लोग लापरवाही बरत रहे हैं। यही लापरवाही लोगों को बीमार भी कर रहा है। बुखार, सर्दी, खांसी और गले की समस्या से लोग पीड़ित हो रहे हैं। सबसे ज़्यादा समस्या लोगों को गले में हो रही है, क्योंकि इसका इन्फेक्शन लंबे समय तक रह रहा है। रिम्स और सदर अस्पताल के ओपीडी में मौसमी बीमारी से पीड़ित मरीजों की संख्या पिछले कुछ दिनों से 50 प्रतिशत बढ़ गई। मेडिसिन और एंटी ओपीडी में प्रतिदिन मौसमी बीमारी से पीड़ित करीब 35 से 40 मरीजों को परामर्श दिया जा रहा है। dumka में चौवालीस हजार छात्राओं को साइकिल के लिए भेजे जाएंगे पैसा। dumka जिला का उपायुक्त अंजनेल दोड्डे की अध्यक्षता में गुरुवार को प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के जिला स्तरीय समिति की बैठक आयोजित की गई। बैठक में विभिन्न विषयों पर चर्चा की गई, जिसमें निःशुल्क साइकिल वितरण योजना, छात्र छात्राओं की संख्या, मुख्यमंत्री स्वास्थ्य सहायता योजना इत्यादि शामिल थे। इस दौरान उपायुक्त ने जिला कल्याण पदाधिकारी से सरकारी योजनाओं के योग्य लाभुकों के बीच वितरण से संबंधित जानकारी ली और कई महत्वपूर्ण निर्देश दिए। उपायुक्त को अवगत कराया गया है कि एक लाख तीस हजार आठ सौ छात्र छात्राओं को प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति की स्वीकृति दी गई। वहीं निःशुल्क साइकिल वितरण योजना अंतर्गत वर्ष 2020-21 के तेरह हजार सात सौ एक छात्र छात्राओं, वर्ष 2021-22 के चौदह हजार चार सौ छियानवे छात्र छात्राओं एवं वर्ष 2022-23 के पंद्रह हजार सात सौ बहत्तर छात्र छात्राओं को तत्समय कक्षा आठ में अध्ययनरत छात्र छात्राओं को निःशुल्क साइकिल वितरण योजना अंतर्गत पैंतालीस सौ रुपये साइकिल क्रय हेतु दिया जाएगा। लातेहार पुलिस के सामने नक्सली जितेंद्र ने किया सरेंडर। झारखंड में पिछले कई सालों से नक्सलवाद के सफाये का अभियान चल रहा है। इसी अभियान के तहत नक्सल प्रभावित सभी जिलों में लगातार नक्सलियों के खिलाफ सर्च ऑपरेशन भी चलाया जा रहा है। इसी बीच लातेहार पुलिस को एक बहुत बड़ी सफलता मिली है। भाकपा माओवादी से जुड़े एक नक्सली ने शुक्रवार को पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया। नक्सली का नाम जितेंद्र नगेसिया उर्फ जितेंद्र किसान है। वह भाकपा माओवादी का सक्रिय सदस्य था। बता दें, जितेंद्र नगेसिया ने लातेहार डीसी हिमांशु मोहन और एसपी अंजनी अंजन के समक्ष आत्मसमर्पण किया है। dumka विधायक बसंत सोरेन ने किया छठ घाटों का निरीक्षण। dumka के स्थानीय विधायक बसंत सोरेन ने गुरुवार को शहर के प्रमुख चारों छठ घाट का निरीक्षण किया। सबसे पहले वे खुट्टा बांध पहुंचे, जहां समिति के सदस्यों ने विधायक से मिलकर तालाब में छठ व्रतियों की सुरक्षा एवं सजा सजावट के बारे में चर्चा की। खुट्टा बांध छठ पूजा समिति के सचिव अशोक कुमार राउत ने विधायक से तालाब का सौंदर्यीकरण करने की मांग की है। वहीं विधायक श्री सोरेन ने कहा है कि छठ पूजा के बाद एक बार आएंगे, उसके बाद इसे लेकर पहल की जाएगी।
कैदियों को मदद पहुँचाने वाले को जल्द गिरफ्तार करेगी ईडी। Ranchi का होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा प्रबंधन कटघरे में है। राज्य में घोटाले के विभिन्न मामलों में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी ने एक बड़ा मामला पकड़ा है। जांच के क्रम में ही ईडी को यह जानकारी मिली है कि केंद्रीय कारा में कैदियों को मदद पहुंचाने के एवज में जेल अधीक्षक व जेलर ने अवैध कमाई की है। ईडी ने जांच में दोनों के विरुद्ध आय से अधिक संपत्ति का मामला भी पकड़ा है और अब दोनों के विरुद्ध चार्जशीट करने की तैयारी में है। ईडी ने आधिकारिक सूत्रों की माने तो दोनों ही पदाधिकारी की गिरफ्तारी की संभव है। जनजातीय भाषाओं के 101 शिक्षकों की होगी नियुक्ति। राज्य के आठ राजकीय विश्वविद्यालय में जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषाओं में 101 सहायक प्राध्यापकों की नियुक्ति होगी। इन पदों के आरक्षण रोस्टर पर कार्मिक विभाग की स्वीकृति के बाद उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग ने विश्वविद्यालय को भेज दिया है। इसके बाद सभी विश्वविद्यालयों द्वारा नियुक्ति की अधियाचना Jharkhand लोक सेवा आयोग को भेज दी गई। अब आयोग द्वारा नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाएगी। बता दें, इस वर्ष के दिसंबर या अगले वर्ष के जनवरी माह में नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी हो सकता है। साहेबगंज में डॉल्फिन पर सवार दिखेंगी मां गंगा। साहेबगंज के मुक्तेश्वर घाट पर मां गंगा डॉल्फिन पर सवार दिखेंगी। नमामि गंगे परियोजना के तहत यहां 12 फीट ऊंची प्रतिमा का निर्माण भी कराया गया है। Jharkhand में किसी अन्य जिले में गंगा की प्रतिमा नहीं है। देश विदेश में भी डॉल्फिन पर सवार गंगा की प्रतिमा का उल्लेख नहीं मिला है। इस पर कुल तेईस पॉइंट छः जीरो लाख रुपए खर्च हुए हैं। बता दें, छठ के पहले अर्ध यानी रविवार से श्रद्धालु इसका दर्शन कर सकेंगे। उसी दिन उपायुक्त रामनिवास यादव प्रतिमा का अनावरण भी करेंगे। राजकीय सम्मान के साथ पंचतत्व में विलीन हुए गोवर्धन नायक। बिहार सरकार में मंत्री रहे गोवर्धन नायक के पार्थिव शरीर का पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत कुमारडुंगी प्रखंड के छोटा राय कमान गांव में राजकीय सम्मान के साथ शुक्रवार को अंतिम संस्कार किया गया। इस दौरान पश्चिमी सिंहभूम जिला प्रशासन के द्वारा सम्मान सहित पूर्व मंत्री के पार्थिव शरीर को तिरंगा से ढककर सलामी दिया गया। इस अवसर पर सांसद गीता कोड़ा, मझगांव विधायक निरल पूर्ति, उपायुक्त अनयन मित्तल, पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर सहित उपस्थित जनों के द्वारा पार्थिव शरीर पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी गई। पीएम मोदी की गाड़ी के सामने कूदने वाली महिला को भेजा जेल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में बीते दिनों बड़ी चूक हो गई थी। एक महिला अचानक से पीएम मोदी की कार के सामने कूद गई थी। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया था। दरअसल पीएम मोदी बुधवार को Jharkhand के Ranchi में बिरसा मुंडा मेमोरियल जा रहे थे। पीएम के काफिले के किनारे सुरक्षाकर्मी तैनात थे। तभी अचानक दौड़ती हुई एक महिला पीएम के वाहन के सामने आ खड़ी हुई। पलक झपकते ही सुरक्षाकर्मियों ने उसे पकड़ हटा लिया। अब उस महिला को जेल भेज दिया गया है। महिला की पहचान संगीता झा के रूप में हुई है।
Jharkhand विधानसभा स्थापना दिवस पर सम्मानित होंगे शहीद और खिलाड़ी। Jharkhand विधानसभा का स्थापना दिवस समारोह और सांस्कृतिक कार्यक्रम की तैयारियों को अंतिम रूप देने के लिए स्पीकर रविन्द्रनाथ महतो ने शुक्रवार को उच्च स्तरीय बैठक की है। विधानसभा का तेईसवां स्थापना दिवस 22 और 23 नवंबर को मनाया जाएगा। सांस्कृतिक संध्या में सुरों की महफिल सजाने के लिए पार्श्व गायक जावेद अली, गजल गायक कुमार सत्यम और हास्य कलाकार रविंद्र जोनी आमंत्रित किए गए हैं। साथ ही समारोह में राज्य में नक्सल मुठभेड़ में शहीद होने वाले Jharkhand के जवानों को परिजनों और खिलाड़ियों को सम्मानित किया जाएगा। पुरस्कृत किए जाने वाले चंद्रयान मिशन तीन से जुड़े Jharkhand के वैज्ञानिक, Jharkhand के टॉपर छात्र छात्राओं के लिए यातायात सुरक्षा और आवासन के संबंध में भी Ranchi प्रशासन को बैठक में निर्देश दिए गए। 18 से 23 नवंबर तक 120 लीजेंड Ranchi के जेएससीए में, राजधानी के जेएससीए में लीजेंड लीग क्रिकेट के दूसरे सीजन की शुरुआत 18 नवंबर को होने जा रही है। 23 नवंबर तक पाँच लीग मुकाबले इस मैदान में खेले जाएँगे। इसमें छह टीम के 120 लीजेंड खिलाड़ी अपना जौहर दिखाएँगे। टिकटों की बिक्री शुरू हो चुकी है और एक सौ निन्यानवे सबसे कम कीमत की टिकट है। बता दें 17 नवंबर को इस प्रतियोगिता को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें सीईओ रमन रहेजा, पूर्व अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर हाशिम अमला, मुनाफ पटेल और प्रवीण तांबे ने संयुक्त रूप से प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया और पूरी टूर्नामेंट की जानकारी दी है। लातेहार व पलामू एसपी ने लिया छठ घाट का निरीक्षण। लातेहार पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन और पलामू पुलिस अधीक्षक रिश्मा रमेशन ने शुक्रवार को शहर के मुख्य औरंगा नदी छठ घाट का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने सूर्य नारायण पूजा समिति के अध्यक्ष सुरेंद्र प्रसाद सिंह से छठ पूजा को लेकर की गई तैयारियों की जानकारी ली। अध्यक्ष सुरेंद्र प्रसाद सिंह ने बताया कि छठ घाट में पर्याप्त रोशनी की व्यवस्था की गई। इसके अलावा नदी में कई स्नानागार बनाए गए। छठ घाट तक पहुँचने वाले रास्ता को भी दुरुस्त किया गया है। राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी शहीद जवान को श्रद्धांजलि। धुरवा के सीआरपीएफ कैंप में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गोइलकेरा में शहीद जवान संतोष उरांव को श्रद्धांजलि दी। बता दें, पश्चिमी सिंहभूम जिले के गोइलकेरा स्थित हाथीबुरू में सर्च ऑपरेशन के दौरान उग्रवादियों द्वारा बिछाए गए आईडी विस्फोट में सीआरपीएफ चौरानवे बटालियन के शहीद जवान संतोष उरांव शहीद हो गए। Jharkhand मौसम विभाग Ranchi मौसम केंद्र के निदेशक और वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार वर्तमान समय में राज्य के ज़्यादातर इलाकों में आसमान में बादल छाए रहने की वजह से बंगाल की खाड़ी में बना एक साइक्लोनिक तूफान मिधिली है। इस तूफान के आज रात बांग्लादेश के तट से टकराने की संभावना है। इसके बाद यह कमजोर पड़ जाएगा। वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार इस साइक्लोनिक स्टॉर्म मिधिली के कमजोर पड़ने की वजह से Jharkhand में आसमान कल से साफ हो जाएगा।
धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.